नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Talaq-E-Hasan न्यूज में दिल्ली हाई कोर्ट में भी केस पहुंचा है, सुप्रीम कोर्ट में भी केस पहुंचा है। ये जो दोनों केसेस पहुंचे ये मैं आपको बताऊंगा। Talaq-E-Hasan की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी के बारे में यहाँ पे बात करेंगे और फिर से यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर यहाँ पे ध्यान जाएगा। बहरहाल मैं आपको बैकग्राउंड बताता हूँ। बैकग्राउंड ये है कि एक मुस्लिम लेडी ने अपने हस्बैंड के ऊपर और हस्बैंड की फैमिली के ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर चार्जेस लगाए। इस मुस्लिम लेडी का यह बोलना है कि हस्बैंड उसको मारता है, प्लस हस्बैंड की फैमिली मेंबर्स कैश और एक्सपेंसिव गिफ्ट्स मांगते हैं, बेसिकली डाउरी की डिमांड करते हैं, दहेज की डिमांड करते हैं। तो मुस्लिम वुमेन ने यहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर इल्जाम लगा दिया। अब डीवीए से बचने के लिए हस्बैंड और उसकी फैमिली ने क्या किया कि मुस्लिम वुमेन को Talaq-E-Hasan का नोटिस भेज दिया। ये Talaq-E-Hasan क्या है? Talaq-E-Hasan का मतलब यह है कि भाई एक महीने में एक बार आप नोटिस, देखिए तीन नोटिस दिए जाएंगे तलाक के। ट्रिपल तलाक आपको पता है इंडिया के अंदर बैन हो चुका है। Talaq-E-Hasan में क्या है कि तीन बार ही आप तलाक का नोटिस दोगे, लेकिन एक एक महीने का गैप होना चाहिए बीच में। Talaq-E-Hasan एक एक्स्ट्रा जुडिशियल यूनिलैटरल एक्ट है। इसकी एग्जिस्टेंस कहां से? तो वो है section 2 of Muslim Personal Law Shariat Act 1937। तो section 2 of Muslim Personal Law Shariat Act 1937 के अंदर Talaq-E-Hasan के थ्रू एक हस्बैंड अपनी वाइफ को तलाक का नोटिस दे सकता है। यहां पे क्या है कि ट्रिपल तलाक जैसा नहीं है। मैं आपको बता दूं कि ट्रिपल तलाक इंडिया के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनली बैन हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि ट्रिपल तलाक की जो प्रैक्टिस है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कौन से जजमेंट में बोला था? तो 2017 में Shayara Bano versus Union of India में जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की, उसने 3-2 की मेजॉरिटी से बोला कि ये जो ट्रिपल तलाक की प्रैक्टिस है, जिसको आप बोलते हो तलाक ए बिद्दत, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। मतलब बेसिकली एक झटके में हस्बैंड ने तीन बार तलाक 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 बोल दिया, चाहे फोन पे बोल दिया चाहे सामने बोल दिया, तो यहां पे तलाक हो गया। तो ये जो प्रैक्टिस है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और मैं बता दूं ये प्रैक्टिस बहुत सी मुस्लिम कंट्रीज में पहले ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोली जा चुकी है। लेकिन यहां पे बात हो रही है Talaq-E-Hasan की। Talaq-E-Hasan में लॉजिक ये है कि आप एकदम से तीन बार तलाक नहीं बोल सकते। यहां पे कुछ कंडीशंस है, उस कुछ कंडीशंस में मैं कुछ सेंसिटिव चीजें आपको बता रहा हूं। जैसे कि जब वुमेन मेंस्ट्रुएटिंग ना हो, आपको पता है कि लेडीज को पीरियड्स आते हैं, तो जिस समय पे पीरियड्स आते हैं उस समय पे नोटिस नहीं दिया जा सकता Talaq-E-Hasan का। जब वुमेन मेंस्ट्रुएटिंग नहीं है तो नोटिस दिया जाएगा, और पहले नोटिस और दूसरे नोटिस के बीच में एक महीने से ज्यादा गैप होना चाहिए, और दूसरे से तीसरे नोटिस के बीच में एक महीने से ज्यादा गैप होना चाहिए। तो बेसिकली ये जो तीन नोटिस दिए जाते हैं इनके बीच में एक महीने से ज्यादा का गैप होना चाहिए, कम से कम एक महीने का गैप होना चाहिए। प्लस इस टाइम पीरियड में अगर कोई भी इंटीमेट एक्ट हो जाता है हस्बैंड और वाइफ के बीच में, तो उस केस में ये जो पर्टिकुलर तलाक का प्रोसेस शुरू किया गया है इसको नल एंड वॉइड बोल दिया जाएगा। तो Talaq-E-Hasan बेसिकली यहां पे एक ऐसा मैकेनिज्म था, एक ऐसा एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्ट था, एक एक्स्ट्रा जुडिशियल मेजर कह लीजिए, एक्ट गलत है बोलना, जिसके थ्रू एक हस्बैंड अपनी वाइफ को तलाक दे सकता है और ओवरऑल इंस्टेंट तलाक नहीं होगा, उसमें कम से कम कुछ महीनों का समय जाएगा।
अच्छा, ये तो बात हो गई जो मेन के पास राइट है एक्स्ट्रा जुडिशियल राइट्स आपके तलाक देने के। क्या section 2 of the Muslim personal law Shariat application act 1977 के अंदर वुमेन के पास भी ऐसा कोई राइट है, कोई एक्स्ट्रा जुडिशियल राइट है? तो जी हाँ, खुला नाम का के एच यू एल ए नाम का एक एक्स्ट्रा जुडिशियल राइट वुमेन के पास भी है। देखिए, इस्लामिक स्कॉलर्स जब भी ओवरऑल इन पर्सनल लॉ को डिफेंड करते हैं, हालांकि इन पर्सनल लॉज के अगेंस्ट आप देखिए वुमेन ही यहां पे पिटीशन डाली। दिल्ली हाई कोर्ट में भी एक मुस्लिम वुमेन ने पिटीशन डाला है। अभी अगर आप देखो तो मई 2022 की बात है, सुप्रीम कोर्ट में भी केस पहुंचा हुआ है Talaq-E-Hasan की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को लेके। एक जर्नलिस्ट हैं जिनका नाम है नजीर हिना, ये भी एक मुस्लिम लेडी है, इन्होंने भी इस Talaq-E-Hasan के अगेंस्ट केस डाला है। तो जो मुस्लिम लीगल स्कॉलर्स हैं वो इस प्रकार की प्रैक्टिस को किस बेसिस पे जस्टिफाई करते हैं? उनका ये बोलना है कि अगर आप सेक्शन 2 देखते हैं शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 2037 का, तो ये जो एक्स्ट्रा जुडिशियल डाइवोर्स का सुविधा है ये केवल मेन के पास अवेलेबल नहीं है, ये वुमेन के पास भी अवेलेबल है। सेक्शन 2 ऑफ शरीयत एक्ट के अंदर तलाक, इला, जिहर, लियान, खुला, मुबारत बहुत प्रकार के मैकेनिज्म अवेलेबल हैं। तो अगर Talaq-E-Hasan मेन के पास अवेलेबल है तो खुला जिसके थ्रू वुमेन अपने हस्बैंड को डिवोर्स दे सकती है वो वुमेन के पास अवेलेबल है। बट प्रॉब्लम यह है कि आज के सोशल कंटेक्स्ट में यह बताना कोई बड़ी बात नहीं है कि वुमेन ज्यादा वल्नरेबल है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो दिल्ली हाई कोर्ट वाला केस हुआ है, यहाँ पे एक वुमेन के अगेंस्ट वायलेंस हुआ, उससे दहेज मांगा गया, जब वो नहीं दहेज दे पाई तो उसने डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर जब केस लगाया तब यहाँ पे इन्होंने Talaq-E-Hasan का रास्ता अपनाया। तो यहाँ पे मुस्लिम वुमेन ही चैलेंज कर रही हैं इन पर्सनल लॉ की प्रैक्टिसेस को। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि इंडिया में जब भी यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात होती है, पर्सनल लॉस को बदलने की बात होती है, तो यह इल्जाम लगाया जाता है मुस्लिम क्लेरिक्स के द्वारा कि भाई ओवरऑल हिंदू प्रैक्टिसेस को मुस्लिम्स के ऊपर इंपोज किया जा रहा है। लेकिन यहां पे ये जो डिमांड निकल के आ रही है कि जो Talaq-E-Hasan अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये मुस्लिम वुमेन की तरफ से ही निकल के आ रही है। कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस पे यहाँ पे केस फाइल हुए हैं मैं आपको बता दूं, चाहे दिल्ली हाई कोर्ट की बात कर लीजिए चाहे सुप्रीम कोर्ट की बात कर लीजिए, जो बेसिस यहाँ पे मेंशन किए गए हैं वो सेम है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये जो Talaq-E-Hasan नाम की प्रैक्टिस है इसको यूनिलैटरल एक्स्ट्रा जुडिशियल प्रैक्टिस बोला गया है, and this is violative of article 14, article 15, article 21 and article 25 of the Indian constitution. ये दिल्ली हाई कोर्ट की पिटीशन में भी बोला गया है, ये सुप्रीम कोर्ट में जो केस फाइल किया गया है Talaq-E-Hasan के अगेंस्ट, इसके अगेंस्ट भी बोला गया है। Section 2 of the Muslim personal law Shariat application act 1937 valid बोलता है किसको? Talaq-E-Hasan को। अच्छा, यहां पे एक और लॉ न्यूज में है, वो लॉ कौन सा है? वो है dissolution of Muslim marriages act 1939।
Dissolution of Muslim marriages act 1939 में जो section 2 of the Muslim personal law Shariat application act 37 के अंदर जो मैकेनिज्म दे रखे हैं, जैसे कि Talaq-E-Hasan हो गया, जैसे कि खुला हो गया, इनके बेसिस पे एक्स्ट्रा जुडिशियली अगर कोई डिवोर्स लेता है तो वो डिवोर्स सही माने जाएंगे, ऐसा बोलता है dissolution of Muslim marriages act 1939। इसीलिए यहां पे इस पिटीशन में बोला गया है कि ये जो dissolution of Muslim marriages act 1939 है, इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जाए, क्योंकि चूंकि ये dissolution of Muslim marriages act 1939 खुला जैसी प्रैक्टिसेस को और Talaq-E-Hasan जैसी प्रैक्टिसेस को लीगल बना देता है, तो ये आर्टिकल 14 को, आर्टिकल 15 को, आर्टिकल 21 को और आर्टिकल 25 को वायलेट करता है। तो दिल्ली हाई कोर्ट में केस पहुंच चुका है, सुप्रीम कोर्ट में केस पहुंच चुका है और ओवरऑल इन दोनों ही पिटिशंस में यह बोला गया है कि स्टैट्यूटरली जो बाकी धर्म की औरतें हैं उनको डिवोर्सेस के अगेंस्ट प्रोटेक्शन मिली हुई है, तो फिर मुस्लिम वुमेन को प्रोटेक्शन क्यों नहीं मिली हुई है? मुस्लिम वुमेन के अगेंस्ट यहां पे डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रहा है? तो इसीलिए dissolution of Muslim marriages act 1939 unconstitutional है। ये कुछ मुस्लिम वुमेन ही कह रही हैं जो इस पर्टिकुलर केस को सुप्रीम कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट लेके गई हैं। अब इसका जजमेंट क्या आने वाला है, देखिए आप बहुत आसानी से एक्सपेक्ट कर सकते हो, दिल्ली हाई कोर्ट अगर यहां पे जजमेंट देता है ओवरऑल इस पर्टिकुलर मुद्दे में फीमेल के फेवर में, और मोस्ट प्रॉब्ली फीमेल के फेवर में ही यहां पे जजमेंट जाएगा, क्योंकि एक वुमेन के साथ अत्याचार हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। बट ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में केस पहुंचा हुआ है, तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ही यहां पे फाइनल जजमेंट आएगा। और जिस प्रकार से 2017 में शायरा बानो केस में तलाकी बद्दत को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया था, Talaq-E-Hasan को भी यहां पे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला जाएगा। तलाकी बिद्दत के साथ क्या था कि भाई, अच्छा हाँ, Talaq-E-Hasan को अगर यहाँ पे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला जाता तो इसका अपोजिशन भी होगा। तलाकी बिद्दत एक्चुअली में आप कह लो कि थोड़ा अनफेयर था वुमेन के प्रति। एक मैन कभी भी अपने हिसाब से 3 बार तलाक बोल रहा है और शादी खत्म हो जा रही है। ओके, वुमेन को अपनी बात बोलने का मौका भी नहीं मिल रहा है। और बहुत सी इस्लामिक कंट्रीज में तलाक ई बिद्दत प्रैक्टिस को पहले ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया है। Talaq-E-Hasan में इतना इंस्टेंट डिवोर्स नहीं है। Talaq-E-Hasan में जैसा कि मैंने बताया कि पहले नोटिस के बाद आपको 3 नोटिस देने पड़ेंगे। पहले नोटिस के बाद कम से कम 1 महीने रुकना है, फिर दूसरा नोटिस देना है, फिर कम से कम 1 महीने रुकना है, फिर तीसरा नोटिस देना है। और ओवरऑल इस टाइम पीरियड में हस्बैंड वाइफ के अंदर बातचीत के थ्रू चीजें सुलझने के चांसेस हैं। तो इस बेसिस पे Talaq-E-Hasan को जस्टिफाई किया गया। एक और बेसिस है कि खुला नाम से एक एक्स्ट्रा जुडिशियल मेजर वुमेन के पास भी अवेलेबल है। तो ये जो शरीयत एप्लीकेशन एक्ट है, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेन को पावर दे रहा है, वुमेन को भी पावर दे रहा है। बट जो वुमेन सोशली वल्नरेबल है उनके अगेंस्ट इस प्रकार के मैकेनिज्म को मेन डोमिनेंस को स्थापित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस कंटेक्स्ट में Talaq-E-Hasan की वैलिडिटी को यहाँ पे चैलेंज किया गया दिल्ली हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। अब ये देखना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि यहाँ पे क्या जजमेंट फाइनली निकल के आता है। आपके हिसाब से दोस्तों यहाँ पे क्या सही होना चाहिए?
ज्यादातर लोग तो ऑब्वियस सी बात है Talaq-E-Hasan प्रैक्टिस को अनकॉन्स्टिट्यूशन बोलेंगे। मैं उन लोगों का व्यू पॉइंट जानना चाहूंगा थोड़ा लॉजिकल बेसिस पे। अगर कोई ये बताता है कि नहीं भाई ये जो Talaq-E-Hasan की प्रैक्टिसेस है ये सही है, कौन से बेसिस पे सही है, क्योंकि देखिए मुस्लिम पर्सनल लॉज में और जो भी अलग-अलग मुस्लिम थियोलॉजियंस हैं उन्होंने Talaq-E-Hasan को वैलिड माना है। बहुत सारे इस्लामिक कंट्रीज में Talaq-E-Hasan अभी भी चल रहा है। तो आपके हिसाब से कोर्ट का जजमेंट यहाँ पे क्या निकल के आने वाला है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आर्टिकल 14, आर्टिकल 21, आर्टिकल 25 इनका वॉल्यूशन है, इसको भी यहाँ पे याद रखिएगा। खुला की प्रैक्टिस क्या है, एक्स्ट्रा जुडिशियल जो मेजर्स हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ में वो section 2 of Muslim Shariat application act 1937 से निकल के आते हैं, याद रखिएगा। और dissolution of Muslim marriages act 1939 in section 2 की प्रैक्टिसेस को वैलिड बताता है, ये याद रखिएगा। किसी एग्जाम में लिखने में पर्सपेक्टिव में आपको चीजें काम आ सकती हैं। अगर मुस्लिम पर्सनल लॉ से रिलेटेड अगर आपसे कुछ पूछा जाता है तो आप इन प्रैक्टिसेस को कोट कर सकते हो। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों से लेक्चर को शेयर करें। I hope आपको इस प्रकार की वीडियोस थोड़ी इंटरेस्टिंग लगे, एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है और आपके सोशल अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। Have a great day friend, good bye, ध्यान रखिए अपना, पढ़ते लिखते।